मुझे न एटीज की हिंदी फिल्में देखकर बहुत कन्फूजन होता था अल्मोस्ट हर फिल्म में एक विलन होता था जो हिरोईन या साइड हिरोईन पर रेप करने की कोशिश करता था और बाद में लोग उस लड़की के बारे में बोलते थे कि इसकी इज़त पर हमला हुआ है या तो फिर इसकी इज़त लुट गई है लुट गई है मुझे यह टर्म समझ में ही नहीं आता जब बॉड़ी दोनों के इंवल्ट थे तो सिर्फ एक की क्यों इज़त लुटी ये फैमिली की इज़त ढोने का बोज लड़कियों को ही क्यों दिया जाता है भाशा बदले प्लीज तो धीरे धीरे सोच भी बदलेगी क्यों भाशा है